कैसे है दोस्तों, मैं हूं chandresh ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी यूट्यूब चैनल CHANDRESH_T। तो ये जो था मेरा ऑलरेडी लास्ट वीडियो आया था 18 तारीख को, उसके बाद ना 19-20 को छुट्टी थी और 21 के ऊपर मैंने जो रिव्यू दिया था एग्जैक्ट मार्केट ने उसी हिसाब से काम किया हुआ है। तो मोटा मोटी उसमें देख लेते हैं अभी क्या फर्दर एक्सपेक्टेशन है, ठीक है, आ, आगे क्या हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने बोला था ये बी वेव है अपना, जो कंफर्मेशन हमको बी वेव ने नहीं दिया था उस टाइम पे, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये यहाँ पर उसका कंफर्मेशन आ चुका है और ये सी वेव है उसका जनरेट होना चालू हो चुका है। तो सी वेव है 18,100 के आसपास एक बार जो है आ सकता है। वैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी बोला था कि वो जो है 17,950 के आसपास जो है एक्सटेंड भी हो सकता है सी वेव, बट मिनिमम भी हम गिने तो 18,100 के आसपास एक बार सी वेव को आना है। और जिस हिसाब से उसने यहाँ पर आकर शुरुआती कुछ देखिए आधे घंटे के अंदर देखिए 15 मिनट में उसने काम अपना ख़त्म कर लिया था, ठीक है। आज जो काम हुआ है मंडे का, तो वो मैं देखता हूँ यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ और यहाँ से सीधा वो आ गया और फिर सारा दिन बस उसी जगह पे खड़ा रह गया। अगर इसे ये लेवल पे जाना होता तो इतना टाइम यहाँ पर जो है ये एक्सपेंड नहीं करता, जो कि एक्सपेक्टेड है सेम एज। और जितना टाइम इसने यहाँ पर एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट करेगा ये, ठीक है, जितना टाइम एक्सपांड करेगा अपना सी वेव जनरेट करने में, उससे कम टाइम में उसको फिर ये लेवल को जो है वापस काटना भी है। तो ये आपको मैं बता रहा हूँ Nifty के अंदर बहुत ही जल्द हमको ये लेवल कटता हुआ ऊपर की साइड दिखेगा, जो रहेगा अपना 18,315 का। तो ये सेम एज चाल रहेगी जैसी चाल अपनी यहाँ पर मैं आपको एक बार आगे जो आई थी मैं थोड़ा सा उसके ऊपर आपको जो है दिखा दूँ, ठीक है। तो आपको जो थोड़ा है उसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा कॉन्फिडेंस बैठेगा अभी। तो जैसी चाल यहाँ पर थी, ठीक है, यहाँ से देखिए यहाँ पे जो चाल अपनी जनरेट हुई थी वो लेवल मैं आपको दिखा दूँ, ये 17,100 का लेवल है। 17,100 से जो 18,400 के आसपास आई है जिस हिसाब से Nifty, उसी हिसाब से अभी यहाँ से उसे जो है नेक्स्ट मूव में आपको बोलूँ 1000 से 1200 पॉइंट Nifty ऊपर जाने वाला है, ठीक है। ये फॉरकास्टिंग सिस्टम है मेरा इलियट वेव, नियो वेव, जो मैं बहुत ही अच्छे से उसको मैंने 1200 से 1500 घंटे तक का इसका मेरा प्रैक्टिस ऑलरेडी मैंने कर चुका हूँ मैं इसको, ठीक है। और अभी जो है मैं उसको प्रैक्टिकली अप्लाई भी करने चालू कर दिया है मैंने इसको ट्रेडिंग में अपने। तो मुझे लग रहा है मैक्सिमम ये जो है 18,100 या तो फिर उससे भी नीचे अगर जाता है तो 17,950। तो ये कुछ लेवल है, आप डेफिनेटली यहाँ पर सी बाय करके जा सकते हैं। और हो सकता है मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से ये यहाँ से ऊपर रिवर्सल आ जाए, क्योंकि यहाँ पर उसने एक टाइप बेस टाइप का अपना बना लिया है, ठीक है। वो छोटी टाइम फ्रेम में मैं एक बार आपको दिखाता हूँ क्या एक्चुअली है। 5 मिनट टाइम फ्रेम में मैं Nifty को एक बार खोलना चाहूँगा, ठीक है। थोड़ा वीडियो लंबा होगा क्योंकि मैं इसको ट्राई कर रहा हूँ आपको डीपली थोड़ा समझा पाऊँ कि यहाँ पर जो देखिए मैं बोलता हूँ ए बी सी उसको कंप्लीट करना है करेक्शन में, ठीक है। हम करेक्शन में ही आते हैं और बॉटम आउट करते हैं, हमेशा बॉटम में जो है पकड़ने का कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अपना ये ए वेव यहाँ पर कंप्लीट हुआ, ठीक है। इसके बाद ये बी वेव बना, उसके बाद ये सी वेव उसने पाँच मिनट टाइम फ्रेम में यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। पाँच मिनट के बाद पंद्रह मिनट में एक बार देख लेते हैं, तो पंद्रह मिनट में भी उसी हिसाब से है, ठीक है। ए वेव बना, बी वेव और सी वेव चालू है, बट यहाँ पर इसको सी वेव हम मान सकते हैं कि यहाँ पर ये कंप्लीट कर ले, क्योंकि उसने ए के नीचे थोड़ा सा अपना जो है एक बेस फॉर्मुलेशन बना दिया है। यहाँ पर जो है अट्ठारह दो सौ पचास के नीचे एक बेस यहाँ पर बना लिया है, तो हो सकता है यहाँ से रिवर्सल उसका आ जाए, ठीक है। इसके बाद में हम मैं वन आवर टाइम फ्रेम एक बार खोलना चाहूँगा, तो वन आवर टाइम फ्रेम में Nifty देखिए, यहाँ पर उसने जो है चार मिनट वाला था, उसमें भी वो ऑलरेडी बता रहा है कि उसका चार मिनट टाइम फ्रेम का जो है एक फोर्थ वेव है वो कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर भी मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि ये अभी ऊपर की साइड निकलना चालू हो जाएगा। उसके बाद एक बार डेली टाइम फ्रेम देख लेते हैं, तो डेली टाइम फ्रेम में कहीं भी कुछ भी झुकाव नहीं है। Daily time frame same as अपना प्रेडिक्शन उन्नीस तीन सौ का अभी भी दिखा रहा है। तो सारी की सारी टाइम फ्रेम में Nifty जो है अभी बुलिश दिखा रहा है। तो Nifty अगर बुलिश होगा तो उसी हिसाब से मैं बोलूँ HDFC या अपने सारे जो स्टॉक है वो अभी आने वाले मैक्सिमम कल दोपहर के बाद ये जो है ऊपर चलना चालू हो जाएंगे, ठीक है। तो कल दोपहर के बाद ट्राई कीजिएगा Nifty को, अगर कल सुबह आप उसको सी ले पाए, ठीक है, तो बहुत अच्छा है। सी कौन सा लीजिएगा, तो आ, मैं आपको एक सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप जो है मंथली एक्सपायरी का हमेशा लीजिएगा। तो Nifty के अंदर आप जो है दिसंबर मंथ की एक्सपायरी और अट्ठारह पाँच सौ का सी लीजिएगा, जो अप्रॉक्स अप्रॉक्स आपको अभी दस हज़ार के आसपास पड़ रहा होगा। तो ये क्या होगा, आने वाले वक्त में जो है बहुत ही क्विक मूव आने वाला है इसका, ठीक है, बहुत ही फास्ट मूव आएगा ऊपर की साइड। तो ये जो अट्ठारह पाँच सौ है वो इन द मनी हो जाएगा और आपका प्रॉफिट है वो परसेंटेज में बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। यहाँ पर भी अपना इंडिकेशन देखिए, अभी उन्नीस सात सौ पचास तो मिनिमम आ ही रहा है। तो ये जो है अपने को बता रहा है कि वो ट्वेंटी थ्री यानी बुधवार को हो सकता है, मे बी बुधवार या गुरुवार को ये जो है उन्नीस आठ सौ के आसपास Nifty चला जाए। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए बाय करने के लिए। यहाँ पर अगर आज ही आपने बाय कर लिया है और कल मार्केट गैप डाउन खुलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैं एस जी एक्स Nifty नहीं देखता, मैं सिर्फ चार्ट देखता हूँ, मुझे नहीं पता एस जी एक्स Nifty या ग्लोबल क्या दिखा रहा है, बट यहाँ पर मेरा चार्ट बोल रहा है कि यहाँ से उसको रिवर्सल है, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ ग्लोबली नेगेटिव हो गया तो यहाँ तक, ठीक है। तो ये हो गया अपना Nifty का व्यू। उसके बाद और एक ट्रेड है जो इनिशिएट आप कर सकते हैं HDFC के अंदर। तो HDFC के अंदर मैं आपको बताऊं, यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का एबीसी उसने भी अपना कंप्लीट कर लिया है, सेम एज अ Nifty, और यहाँ पर काफ़ी अच्छा टाइम उसने एक्सपेंड भी कर लिया है। तो यहाँ से अगर ये ऊपर की साइड निकलता है तो बहुत ही अच्छा लेवल निकलता हुआ आ रहा है। मैं इसको एक बार पाँच मिनट टाइम फ्रेम में भी देख लेते हैं इसको, ठीक है। तो इसका जो है सत्ताईस सौ पचास के आसपास का लेवल आ रहा है। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम HDFC जो है अपना बेस बना चुका है। वन आवर टाइम फ्रेम एक बार देख लेते हैं, तो इसके अंदर देखिए उनतीस सौ से तीन हज़ार तक के टारगेट HDFC के आ रहे हैं। तो आप इसको फ्यूचर में बाय करके जा सकते हैं और आप चाहे तो इसका जो है सत्ताईस सौ का जो कॉल ऑप्शन है दिसंबर एक्सपायरी का, दिसंबर एक्सपायरी लीजिएगा, वो लेकर जा सकते हैं। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मे बी मार्केट कल या परसों जो है आपको अच्छे रिटर्न देना चालू कर देगा। इस हिसाब से जो है हमें ट्रेडिंग करनी है और मैं ट्राई करता हूँ इसी हिसाब से आप जो है ट्रेड इनिशिएट कीजिएगा। तो मैं आपको जो मैं ऑलरेडी पहले भी पोस्टर डालता था ओनली सी वाला, उसी टाइप का ट्रेड जो है यहाँ पर मुझे आता हुआ दिख रहा है। Thank you for watching video दोस्तों। वीडियो को जो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.